हेलो फ्रेंड्स, मैं शालिनी, माता रानी की जय। आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और इस मौके पर हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी काले चने और साथ में सूजी का हलवा। ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक कप काले चने को मैंने गर्म पानी में भिगोने के लिए रख दिया था लगभग आठ से नौ घंटे। साथ में मैंने चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा भी डाल दिया था। चने अच्छे से फूल गए हैं तो इन्हें कुकर में उबालने के लिए डाल देते हैं। साथ में एक गिलास पानी डाल दीजिए। चने डूब जाएं इतना पानी डालना है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, लगभग आधा चम्मच। ढक्कन लगा लीजिए और गैस पर रख दीजिए और तेज़ आंच पर चार से पाँच सीटी ले लीजिए।
बेटा जैसे प्रसादी मिलती है ना, बिल्कुल वैसे ही बनाना, ठीक है?
हाँ पापा जी, आपको बिल्कुल वही टेस्ट खिलाएंगे।
और मीठा हलवा भी जरूर बनाना।
मीठे हलवे के साथ ये काले चने मम्मी जी पापा जी को बहुत टेस्टी लगते हैं। सीटी आने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिया था। प्रेशर निकल चुका है और ढक्कन खोलकर अब हम चनों को चेक कर लेते हैं कि चने अच्छे से उबल चुके हैं या नहीं। काफ़ी गर्म है इसलिए चम्मच पे लीजिएगा और उंगली और अंगूठे के बीच में से दबाकर चेक कीजिएगा। अच्छे से दब रहे हैं, इसका मतलब हमारे चने परफेक्ट उबल चुके हैं। ज़्यादा हमें प्रेशर नहीं लगाना पड़ रहा है। तो चलिए अब हम इसके लिए मसाला बनाना शुरू करते हैं। इन सभी मसालों को एक पैन में इकट्ठा करते जाएं। चार लौंग, तेज पत्ता, दालचीनी, बड़ी इलायची, जावित्री, सूखी लाल मिर्च, काली मिर्च, हरी इलायची, काला जीरा, जीरा और साबुत धनिया। जितने भी मसाले हैं इन सभी मसालों की क्वांटिटी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है, so please check out the description box for recipe detail. अब इन सभी मसालों को हम कम आंच पर जब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें से अच्छी खुशबू ना आने लगे। उसके बाद मिक्सी के जार में डालकर इसको बारीक पाउडर बनाकर तैयार कर लीजिए। अब एक कढ़ाई में किसी भी तरह का दो टेबलस्पून तेल डाल दीजिए। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें थोड़ा सा जीरा डालिए। जीरा के चटकने पर इसमें ऑर्डिनरी मसाले जैसे हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर डाल दीजिए और थोड़ा सा इसे फ्राई कर लीजिए। मसालों को भूनना ज़रूरी है अच्छी खुशबू लाने के लिए। जब ये मसाले भुन जाएं तब इसमें उबले हुए चने डाल दीजिए पानी सहित। और हाँ, सबसे ज़रूरी बात, यदि आपने अभी तक मेरे YouTube channel shalini jain को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। और आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। थोड़ा सा काला नमक और साथ में ये मसाला भी डाल दीजिए। इस मसाले को डालने से चने में बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। हमें ऊपर से गरम मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी ही ये सारे मसाले गर्म हैं।
अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मध्यम आंच पे इसे पकने दीजिए जब तक कि इसका पानी ना सूख जाए। तो ये देखिए अच्छी तरह से हमारे चने सूख गए हैं। बस इस स्टेज पर गैस को बंद कर दीजिए। लास्ट में आधा नींबू का रस निचोड़ दीजिए, मिक्स कर लीजिए और तैयार है हमारे बहुत ही टेस्टी काले चने। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैं काले चने की सब्जी की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी यदि आपको देखनी है तो। तो चलिए अब तैयारी करते हैं हम सूजी के हलवे की। तीन बटा चार कप यानी पौना कप सूजी को एक पैन में डाल दीजिए। साथ में तीन टेबल स्पून देसी घी डाल दीजिए। देसी घी से हलवे में बहुत अच्छी खुशबू आती है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। कम आंच पर अब हम इस सूजी को लगातार भूनेंगे जब तक कि इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे और सूजी का कलर हल्का सा गुलाबी ना होने लगे। जब सूजी का रंग हल्का गुलाबी हो जाए तब इसमें डेढ़ कप पानी डाल दीजिए। यहाँ मैं आपको पानी डालते हुए नहीं दिखा पाई हूँ, लेकिन मैंने इसमें डेढ़ कप पानी डाला है। सूजी को पानी में अच्छी तरह से फूलने दीजिए। यहाँ पर आंच को तेज कर दीजिएगा। थोड़ी सी किशमिश डाल दीजिए। अब इसमें थोड़े से सैफरॉन के धागे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। यदि आपको हलवा थोड़ी देर बाद खाना है तो आप इसमें चौथाई कप पानी और डाल दीजिए, क्योंकि रखने के बाद हलवा थोड़ा सूखा सा हो जाता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब सूजी अच्छी तरह से फूल जाएगी तब इसमें डाल दीजिए स्वाद अनुसार चीनी। मैं यहाँ पर पौन कप चीनी डाल रही हूँ। कुछ लोग ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं, कुछ कम मीठा खाना पसंद करते हैं, इसलिए चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। अब देखिए, चीनी डालने से पहले हलवा वाइट कलर का लग रहा था, लेकिन चीनी डालने के बाद एकदम से कलर चेंज हो जाता है और हलवा डार्क कलर का हो जाता है। चीनी को हलवे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाने के बाद इसमें इलायची पाउडर और थोड़ी सी बादाम की कतरन डाल दीजिए। अब चीनी के घुलने तक मध्यम आंच पर लगातार चलाते हुए हलवे को पकाएं। कुछ ही देर में चीनी हलवे में अच्छे से मिक्स हो जाएगी। गैस को बंद कर दें और ऊपर से डाल दीजिए दो बड़ी चम्मच देसी घी। जब एक कच्चा देसी घी ऊपर से डाला जाता है तो हलवे में बहुत अच्छी खुशबू रह जाती है। तो चलिए हलवा हमारा तैयार है और अब इसे सर्व करते हैं। ये लीजिए, हमारे चने बिल्कुल तैयार हैं, एकदम बढ़िया, काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है और कलर देखिए कितना परफेक्ट कलर है। मसाले भी बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो चुके हैं चने में। ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा, ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। और यदि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए यदि आपने अभी तक नहीं किया है तो। और ये देखिए कितने बढ़िया टेक्सचर का हलवा है, लग रहा है ना एकदम देखने में बढ़िया, मतलब ना ज़्यादा भुना हुआ है ना कम भुना हुआ है। पानी का अनुपात देखिए कितना परफेक्ट पानी का अनुपात है, जिसकी वजह से हलवा बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। मैंने आपको बिल्कुल नाप तोल से दोनों रेसिपीज़ बताई हैं। आई होप आपको आज की रेसिपी ज़रूर से पसंद आने वाली है। फ्रेंड्स, यदि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा।
मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, मेरे Facebook page Shalini's food kitchen को फॉलो ज़रूर कीजिएगा, लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर आपको हमेशा यूनिक और बढ़िया रेसिपी ही देखने को मिलेंगी, क्योंकि मेरा उद्देश्य यही रहता है कि मेरे व्यूअर्स को हमेशा अच्छी चीज़ ही देखने को मिले। तो फ्रेंड्स, इसी तरह नई रेसिपी में आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।